ओम श्री गनेश आयनवा माइडिया फ्रेंज तो आज हम बिलकुल डिफरेंट रीडिंग के साथ आपके पास आए हैं और वो ये है कि क्या आपके पार्टनर इस रिष्टे में रियूनियन चाहते हैं, माइंड में क्या है उनके रियूनियन है या नहीं है तो ये हमारी रीडिंग का टॉपिक होगा जो कि बहुत ही जादा इंटरस्टिंग है और शायद आपको बहुत जादा इंतजार भी था इसमें हम ये देखेंगे कि आपके पार्टनर के भी करण्ट सिचुएशन क्या है, फिलहाल क्या सिचुएशन से, माइंड से चल रहे हैं प्लस फिर हम देखेंगे क्या वो रियूनियन चाहते हैं या वो उसी सिचुएशन में स्टक रहना चाहते हैं ठीक है तो फ्रेंज इस रीडिंग को एक जनरल रीडिंग की तरह लीजेगा कोई भी चीज अपने उपपर नहीं करनी है और इसे नाम राशी, संसाइन या मून साइन जो भी आपको मैच करें जिससे आप जादा रिलेट कर पाएं जितनी रेजोनेट हो उतनी ही से देखें एक और बात की रीडिंग अगर आप लोगों को पसंद आती है प्लीज उसे लाइक जरूर करा करें और सब्सक्राइब कर दे मेरे चानल को अगर अभी तक नहीं किया है नोटिफिकेशन की बेल ओल पे रखें ताकि आपको सारी के सार वीडियो जब भी अप्लोड हो उसका नोटिफिकेशन जरूर आए ठीक है फ्रेंज तो इसी पर हम अब शुरू करते हैं अपनी डीडिंग को सो माई डियर पाइसी यानि के मेन राशी सो फ्रेंज आई होप आप सब अच्छे होगे फ्रेंज हम स्टार्ट करते हैं आपकी पार्टनर की कारंट सिचोवेशन से और फिर देखेंगे मेन कोशन क्या वो रियूनियन चाहते हैं या नहीं इस रिष्टे में सबसे पहला कार कंडिशनिंग देन वी हव सेलिब्रेशन अंडरस्टैंडिंग एंडेन पॉसिबिलिटीज देखें आपके जो पार्टनर है ना पाइसीज राशी वो शुरू से एक ऐसे महौल में पले बड़े हैं या उनकी जो सोच है वो ऐसी रही है कि उन्होंने अपने सामने सपोस्स अगर मैं ऐक ऐसे परीवार में रही हूँ जिसमें एक आदमी की ही बस चलती है जिसमें एक और ती रहती है आदमी उसको हर वक्क का सुनते नहीं है पापा और ऐसा ही घर का उन्वार्मेंट होता है अब कुछ बच्चे तो होते हैं उन्ही चीज अच्छी नहीं लगता में एक balance नहीं है लेकिन कुछ पच्चे होते हैं जो इसी चीज को सचमान के जंदगी में आगे बढ़ जाते हैं हर एक इंसान अलग है हर एक की soul अलग है तो उसके experience भी अलग है मैं उन परिवारों की बात करी जिसमें एक dominating father होता है और एक बहुत जादा सही औरत भी होती है जो अपनी बातों को कह नहीं पाती वो बस चुप चाप या तो housewife बनके एपनी responsibilities निभाती रहती है या फिर working भी होती है तो बस दपती ही चली जाती है आप एक उधारन दे रहे हो मुझे ये एक इंसान ऐसी एक situation में दिख रहा है जहां उसकी conditioning ऐसी situation में हुई है या फिर अगर ऐसा नहीं भी है तो जो उसकी खुद की soul है वो एक belief system पे चलती है जहां पर उसको लगता है कि ऐसा ऐसा होना चाहिए और ऐसा ऐसा होना चाहिए मैं ये नहीं कहा रही कि उसके belief system गलत है लेकिन वो अपने belief system से पाहर नहीं आ पा रहा उसको कहीं न कहीं चीजों की understanding हो नहीं पा रही मैं आज आपको बताऊँ चीजों की understanding अगर जिंदगी के 20-25 साल तक नहीं हो पाती भी तो जो बाकी के 15-20 साल, 25 साल, 30 साल होते जो शादी एक इनसान की होती है बहुत जादा clarity मिलती है उसको life में बहुत कुछ पता चलता है उससे पहले तो सिरफ मैंने एक video में और बोला था कि सिरफ hormones का ही खेल चल रहा होता है आप opposite person की तरफ gender की तरफ सिरफ attract इसी लिए हो रहे होते हो गुसा आपको तब आतारे में इसके पीछे भग रहा था या इसके पीछे भाग रही थी ये तो भही किसी काम कर नहीं निकला है ना या girlfriend, boyfriend में भी आप देखते होगे कहीं लोग ऐसे होते है सो basically चाहे वो आप हो चाहे वो ये हो ऐसे belief system कोई भी रखेगा सो वो एक तरह की situation में फस जाएगा मुझे ये person ऐसा दिख रहा है जहां पर life ने इसको अब वो challenges दी है जहां पर उसे अब समझ में आने लगी है अब जिस cage में वो बंद था वो खुला हुआ cage है अगर आप photo में देखे understanding में तो वो खुला हुआ cage है वहां से इसको बाहर जाने की हिम्मत हो नी रही लेकिन अभी दीरे दीरे अब clarity इनको मिलने लगी है आपकी जिन बातों को ये नकारते थे यानि समझ में नहीं आती थी वो दिन्दगी में इने लोग समझा रहे हैं दिखा रहे हैं experience कर रहे हैं और जो हर एक problem है उसको भी कैसे deal करना है वो भी ने समझ में आ रहा है बहुत जादा मुझे इनकी current situation में ये पता चल रहा है कि लोग जो इनके साथ उठते बैठते हैं इन्हें तरह तरह की बाते समझाते हैं इन्हें कुछ clarity देते हैं इन्हें ये कहते हैं कि किस तरह से इन्हें अपनी हर situation को deal करना है और एक set pattern पे नहीं चल सकते हैं अब आप life में ठीक है अगला है क्या ये reunion चाहते हैं हमारा जो main question है Pisces आपका reunion वाला हम वहाँ पर आएंगे क्या ये आपके साथ वापस से reunion चाहते है Pisces Eight of Cups, Knight of Swords, The Sun and The Tower देखें मुझे एक बड़ी अजीब चीज नजर आई कि इस इन्सान ने अपने आप खुद आप से detach किया खुद को और इसका क्यों detach किया क्योंकि बहुत frustrate हो चुका था ये इन्सान बहुत आदा high level frustration में था और इसने अपने आप से अपने आपको दूर कर लिया लेकिन अभी ये चाहता है चीजों को ठीक करना बट क्योंकि इसने इतना एक शब्द होता है इतना रायता फैला दिया है अब तक कि अब इसकी हिम्मत नहीं पड़ रहे है अब बताईए सो अगर आप मुझे पूछें कि क्या ये परसन मेरे साथ रियोनियन चाहता है हाँ चाहता है बट क्योंकि इसने आपके साथ हर तरह से इमोशन के जो बॉंड्स थे इमोशनल बॉंड्स थे आप दोनों का जो एक धागा जुड़ा हुआ था प्यार का वो इसने खुद तोड़ा है और अब क्योंकि इतना लंबा तोड़ दिया है और इतना लंबा उस फेज को खीच दिया है एक लेवल पे आके कि अब ये चाहते भी है ना चीजों को ठीक करना तो भी नहीं कर पा रहे है एक तरह से को है है आए इसे कैसे डील कर रहे है आपके लिए का गाइडेंस है मुझे आपके लिए गाइडेंस निकालनी होगी आप को divine क्या कहना चाहते हैं आप divine guidance देखें क्या है आपके लिए compromise अगर आप अपनी तरफ से compromise करना चाहते हैं इन्हें समझाना चाहते हैं कि देखो पहले तुमने ऐसे किया और अब तुम अगर इस तरह से चीजों को ठीक करना चाहते हो तो I am ready बट अगर ये अभी भी चीजों में अपनी ही mastery दिखाने लगें आपको तो फिर आप जड़ा सा सतर को जाएं अगला है it's up to you मैंने कह दिया आपको यही बात मैंने बोली फिर आप पर है और यही आगया कि यह आप पर है तो आप के उपर है कि आप इस इंसान को अपनी लाइफ में वापस से लाना चाहते हैं क्योंकि यह तो अपने ही जाल में फस चुके हैं अपने ही आप अपने ही गलतियां करकर के उन ही एक पूरे केज में खुद ही बन दा और बाहर आक आना भी चाहते हैं तो आ नहीं पा रहे हैं ठीक है तो यह है My Dear Pisces आपकी रीडिंग I hope आपको बहुत clarity मिली हो फ्रेंज रीडिंग को प्लीज लाइक जरूर करना और कॉमेंट भी करना चैनल को सब्सक्राइब करें मैं आप से अगली रीडिंग में मिलूंगी फ्रेंज तब तक के लिए प्रेंज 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 रीडिंग